लीला बंसाली जी जो है, रनवीर सिंग जो है, दिपिका पडुक ने, दिपिका पडुकोन और शाहिद, I think बहुत ही respected लोग है, राजबूद एक ऐसी कौम है, जिस कौम के लिए हमें बहुत सारा respect है, बहुत सारी इज़त है, मैं खुछ शत्रिया हूँ, मैं अंगलोर का यह definitely कहूँगा कि 100% उनकी intention यह नहीं होगी, कि वो किसी को दुख पहुचाए, या कुछ negative करे, I think एक मौका देना चाहिए, जहां फिल्म देखाई जाए, जहां वो फिल्म देखे, और फिर decide करे, I think एक ऐसी, एक ऐसी फिल्म, जो painting की तरह बनाई गई है, उसमें 100% मैं के साथ कह सकता हूँ, कि ऐसा कुछ नहीं होगा, जिससे लोगों को खराब लगे या बुरा लगे, बल्के जैसे की अर्नव ने कहा, यह एक ऐसी फिल्म है, जिसे देख कर हर राजपूत फ्राउड फिल करेगा, कि उसकी कौम ने, और उनकी रानी ने, कितनी बड़ी sacrifice की अपनी इज़त के लिए, तो I think एक फिल्मेकर को मौका दिया जाना चाहिए, उन एक्टरों को मौका देना चाहिए, कोई कहीं बैट कर कह रहा है कि मुझे दिपिका का सर चाहिए, हम कौन सी दुनिया में रह रह रहे हैं, हम कौन सी दुनिया में रह रह रहे हैं, वो भी एक है तो I think बोलने से पहले भी हमें सोचना बहुत ही जरूरी है कि हम किसे दुख पहुचा रहे और मैं जैसे कि मैंने कहा दावर के साथ कह सकता हूं कि आईसा कुछ नहीं होगा फिल्म में जहां हमें शर्मिन्दा होना पड़े हमारी शान है राजपूत हमारी शान है देश की शान है तो हम क्यों हमारी इंडस्ट्री ऐसे कोई काम करेगी जिस से किसी और को धुख पूचा है जाएगा और वैसे भी राजिस्तान के बारे में हमें सब को पता है कि मैं राजिस्तान में सबसे ज़्यादा अगर किसी ने काम किया राजिस्तान में तो मैंने काम किया अतिती देव भव का असली मतलब राजपूतों से ही आता है राजिस्तान के लोगों से ही आता है तो आई थिंक पुलिटिकल न होते हुए हम अगर इसे देखेंगे तो बहुत बढ़िया रहेगा यह संसर बोर फिल्म देखके डिसाइड करेगी कि किसी को थेज पहुंचा है या नहीं किसी कौम को हमारे कौम को थेज पहुंचा है या नहीं जुए भी पहुत बहुत बढ़ बहुत इंपॉर्तिघ कि रहेगी इसमें लेकिन एदिख रृष्टर में वेनरी रिचेनी लिच्वेशिंट प्रजिकल थेखेंड नहीं नहीं आखाॉना चाहिए था वह थेजिए लेकिन एज़ूने रस्प्रजिकल फॉर्प्समी उनली रि बार्व अकार्टी प्राटी इसे क्योटे